हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी लोग। I hope आप सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं आपके Assignment Submission की Guidelines के बारे में। IGNOU ने आपके Assignment Submission के लिए 3 और Regional Center की तरफ से Assignment Submission की Guidelines जारी कर दी है। तो दोस्तों आइए जानते हैं कौन कौन से Regional Center ने Assignment Submission की Guidelines जारी की है। दोस्तों अगर आपको नहीं पता है कि Assignment कैसे बनाने हैं और Assignment कब और कहां सबमिट करने हैं तो इसके लिए आप मेरी ये वीडियो देख सकते हैं। तो दोस्तों आइए टॉपिक पर आते हैं। तो सबसे पहले आपका दिल्ली 1 Regional Center ने Assignment Submission की जो Guidelines है वो जारी कर दी है। जब आप दिल्ली 1 Regional Center की वेबसाइट पर आते हैं तो यहाँ पर आप देखते हैं दिसंबर 2022 टर्म एंड एग्जाम के लिए जो आपके Assignment Submission की Guidelines है वो आ गई है। यहाँ पर आपको क्लिक here पर क्लिक करना है। Then इसके बाद आपको यहाँ पर PDF मिल जाएगा, ये PDF आपको डाउनलोड करना है। तो यहाँ पर लिखा है ऑनलाइन या ऑफलाइन, आपका स्टडी सेंटर जैसे भी Assignment Submit कर रहा है आप अपना Assignment Submit कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर 0700, यहाँ पर आपका जो स्टडी सेंटर है यहाँ पर आपको बताया गया कोऑपरेटिव इंडस्ट्रियल स्टेट, यहाँ पर आपका लिंक दिया गया है गूगल फॉर्म का, इसके थ्रू आपको Assignment Submit करने हैं। या फिर यहाँ पर please submit through Google form only at above link, no email hard copy. यहाँ पर गूगल फॉर्म के थ्रू आपको Assignment Submit करने हैं, बाकी आपका किसी भी तरह से Assignment नहीं लिया जाएगा। आपको सिंपली इस गूगल फॉर्म पे क्लिक करना है, then आपका गूगल फॉर्म जो है वो ओपन हो जाएगा और यहाँ से आप अपना Assignment जो है वो सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पर कुछ Guidelines है वो आपको ध्यान से पढ़नी है, इसके बाद ही आपको Assignment Submit करने हैं। तो यहाँ पर कुछ स्टडी सेंटर आपका गूगल फॉर्म के थ्रू Assignment Submit कर रहे हैं और कुछ स्टडी सेंटर जैसे कि यहाँ पर 0713 चाणक्यपुरी, ये जो आपका स्टडी सेंटर है जेसस एंड मैरी कॉलेज, ये आपका Assignment जो है वो ऑफलाइन सबमिट कर रहा है। Submit offline hard copy at study centre only on Sunday 9 AM to 1 PM। तो अगर आपका college Jesus and Mary college है, मतलब कि अगर आपका study centre Jesus and Mary college 0713 है, तो आप अपना Assignment सिर्फ और सिर्फ संडे को 9 से 1 के बीच में ही सबमिट कर सकते हैं। यहाँ पर बताया गया कि ईमेल और गूगल फॉर्म के थ्रू आपका Assignment Submit नहीं किया जाएगा। इसके बाद कुछ और स्टडी सेंटर हैं, जैसे कि आपका यहाँ पर बताया गया है IGNOU प्रोग्राम स्टडी सेंटर, यहाँ पर जामिया मिलिया इस्लामिया, अगर आपका ये स्टडी सेंटर है तो यहाँ पर आपका संडे 9:30 से 2 के बीच में आपका Assignment Submit किया जाएगा। तो यहाँ पर आपको Guidelines दी गई है, यहाँ पर आप अपना स्टडी सेंटर देख के अपना Assignment जो है वो सबमिट कर सकते हैं।
इसके बाद बात करते हैं आपके दिल्ली 3 Regional Center की। दिल्ली 3 Regional Center ने भी Assignment Submission की Guidelines जारी कर दी है। जब आप यहाँ पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपका PDF download हो जाता है। यहाँ पर आप दिसंबर 2022 टर्म एंड एग्जाम के लिए अपने असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। अगर आपका स्टडी सेंटर आर्यभट्ट कॉलेज है तो यहाँ पर आपको अंडर प्रोसेस में दिया गया है, क्योंकि असाइनमेंट कैसे सबमिट होंगे ये अभी आनी बाकी है, अब ये अंडर प्रोसेस में है। इसके बाद अगर आपका स्टडी सेंटर आत्मा राम सनातन धर्म कॉलेज है तो यहाँ पर गूगल फॉर्म का लिंक दिया गया है। इस गूगल फॉर्म के लिंक के थ्रू आपको असाइनमेंट सबमिट करने हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको बताया गया है, जैसे कि आप यहाँ पर नीचे जाएंगे, यहाँ पर अगर आपका स्टडी सेंटर यासीन MEO degree college है तो यहाँ पर आपको अपने असाइनमेंट जो है वो स्टडी सेंटर में सबमिट करने हैं। यहाँ पर टाइम भी लिखा हुआ है। यहाँ पर बताया गया है कि आप 9 से 1 के बीच में असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। तो ऐसे आपको यहाँ पर गाइडलाइंस दी गई है। और कुछ स्टडी सेंटर ऐसे भी हैं जो क्लोज हो गए हैं या शिफ्ट हो गए हैं, तो यहाँ पर आपको नीचे बताया गया है, जैसे कि यहाँ पर लिखा हुआ है Urvi Vikram national centre for adolescent, यहाँ पर लिखा the study centre has been closed and the student of July 2019 session has been shifted to different study centre. अब किस में शिफ्ट किए गए हैं, कौन कौन से स्टूडेंट्स, तो यहाँ पर आपको लिस्ट दी गई है। आपको यहाँ पर देखना है कि हमारा स्टडी सेंटर किस में शिफ्ट किया गया है, then आप वहाँ पर अपना असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। तो इसके बाद बात करते हैं आपके दिल्ली 2 Regional Center की। दिल्ली 2 Regional Center ने भी आपके Assignment Submission की Guidelines जारी कर दी है। यहाँ पर जब आप क्लिक here पर क्लिक करते हैं तो आपका PDF download हो जाता है। यहाँ पर आपको पहले तो Guidelines दी गई कि लास्ट डेट 30 सितंबर है। इसके बाद लास्ट डेट आपकी जो है उसे 31 अक्टूबर तक एक्सटेंड कर दिया जाएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको PDF दिया गया है कि आपके असाइनमेंट कैसे सबमिट होंगे, ऑनलाइन या ऑफलाइन। तो यहाँ पर आपको बताया गया जैसे 0712 अगर आपका स्टडी सेंटर कोड है विवेकानंद कॉलेज, तो यहाँ पर गूगल फॉर्म के थ्रू आपको असाइनमेंट सबमिट करने हैं। इसके बाद अगर आपका study centre Lady Hardinge medical college है तो यहाँ पर आपको मेल के थ्रू सबमिट करने हैं। इसके बाद अगर आपका study centre Amar Jyoti rehabilitation and research centre है तो आपको यहाँ पर ऑफलाइन आपको कॉलेज में जाकर मंडे से सैटरडे 10 से 4 के बीच में सबमिट करने हैं। तो यहाँ पर आपको ये गाइडलाइंस दी गई, आपको इस गाइडलाइंस को देखते हुए आपको अपने असाइनमेंट सबमिट करने हैं। तो दोस्तों I hope आपको वीडियो समझ आ गई होगी। यहाँ पर दिल्ली 1, दिल्ली 2, दिल्ली 3 Regional Center की तरफ से आपके Assignment Submission की Guidelines जारी कर दी है। इसके साथ साथ मैंने अपने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि जोरहाट Regional Center ने भी Assignment Submission की जो Guidelines है वो जारी कर दी थी कि आपके जो असाइनमेंट है वो 30 सितंबर तक स्टडी सेंटर में सबमिट होंगे ऑफलाइन, उसके लिए आपको कवर पेज दिया गया है। इसके साथ साथ शिमला Regional Center ने भी Assignment Submission की जो Guidelines है वो जारी की थी। यहाँ पर जब आप शिमला Regional Center की तरफ से आप गाइडलाइंस देखेंगे, जैसा कि आप यहाँ पर जाएंगे तो यहाँ पर आपको शो होगा कि शिमला Regional Center ने Assignment submission के लिए यहाँ पर गूगल फॉर्म का लिंक दिया हुआ है। यहाँ पर आप गूगल फॉर्म के लिंक के थ्रू आप असाइनमेंट सबमिट कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपका दिल्ली 1, दिल्ली 2, दिल्ली 3 और शिमला Regional Center और जोरहाट Regional Center ने Assignment Submission की Guidelines जो है वो जारी कर दी है। आपको कैसे पता करना है कि असाइनमेंट कहाँ सबमिट होंगे, कैसे सबमिट होंगे, तो सिंपली आपको इस वेबसाइट पर आना है। यहाँ पर सारे रीजनल सेंटर दिए हुए हैं, आपको Regional Center पर क्लिक करना है। Then आपको Guidelines चेक करनी है कि असाइनमेंट कैसे सबमिट होंगे। तो दोस्तों I hope आपको समझ आ गया होगा कि आपको अपने असाइनमेंट कहाँ सबमिट करने हैं। दोस्तों वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स पे कमेंट करके या फिर मेरे इंस्टाग्राम या टेलीग्राम पे मुझे फॉलो करके अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। धन्यवाद।